क्रॉस से होने वाले लाभ और हानि। युवा वर्ग के सभी साथियों, भाइयों एवं बहनों, आज मैं फिर से एक नया विषय के साथ आप लोगों के समक्ष आया हूँ। आज का मुख्य विषय है क्रॉस से होने वाले लाभ और हानि। गुरु पर्वत पर क्रॉस का चिन्ह लाभ ही लाभ बतलाता है, परंतु शनि पर्वत पर क्रॉस का चिन्ह हो तो अकाल मृत्यु होता है। लाभ साहित्यिक क्षेत्र में प्रसिद्धि प्राप्त करता है। बुध पर्वत पर क्रॉस का चिन्ह हो तो व्यक्ति धोखेबाज, ठग, धूर्त होता है। नंबर तीन, सूर्य पर्वत पर क्रॉस का चिन्ह हो तो समाज में बदनामियाँ उठाना पड़ता है। चंद्र पर्वत पर क्रॉस का चिन्ह हो तो ऐसे में व्यक्ति पानी में डूबने से मृत्यु होता है और रहस्यमय कविता लिखने में प्रसिद्धि प्राप्त करता है। नंबर पाँच, प्रजापति क्षेत्र में यदि क्रॉस का चिन्ह हो तो ऐसे में व्यक्ति आलसी, कायर और दब्बू होता है तथा दुश्मन से हमेशा डरता रहता है। केतु केतु पर यदि क्रॉस का चिन्ह हो तो दुखमय जीवन व्यतीत करता है। शुक्र पर्वत पर यदि क्रॉस का चिन्ह हो तो ऐसे में प्रेम के मामले में बदनामी उठाना पड़ता है। दोस्तों, मंगल पर्वत पर यदि क्रॉस का चिन्ह हो तो ऐसे में व्यक्ति को जेल जाना पड़ता है तथा आत्महत्या भी कर लेता है। राहु क्षेत्र पर क्रॉस का चिन्ह हो तो युवा अवस्था काल में दुखमय समय बीतता है। यात्रा रेखा पर क्रॉस का चिन्ह हो तो यात्रा के बीच में ही मृत्यु होता है। विवाह रेखा पर क्रॉस का चिन्ह हो तो विवाह होता नहीं, यदि हो भी जाता है तो जीवन दुखमय होता है। दोस्तों, यदि मंगल पर्वत पर यदि क्रॉस का चिन्ह हो तो ऐसे में व्यक्ति का मृत्यु लड़ाई झगड़ा के बीच में होता है। दोस्तों, संतान रेखा पर यदि क्रॉस का चिन्ह हो तो ऐसे में व्यक्ति संतान नहीं होता है। दोस्तों, मस्तिष्क रेखा पर यदि क्रॉस का चिन्ह हो तो ऐसे में मस्तिष्क संबंधी ही रोग पैदा होता है। दोस्तों, मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा के बीच में यदि क्रॉस का चिन्ह हो तो ऐसे में व्यक्ति वैज्ञानिक दृष्टि से संपन्न व्यक्ति होता है। आज बस इतना ही। मैं संत श्री कृष्ण भगत परसौनी, जय हिंद, जय भारत, जय मिथिला। देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत साधुवाद तथा शुभकामनाएँ। अपने वाणी को मैं यहीं विराम देता हूँ। अगला भाग देखते रहेंगे। अगला भाग के लिए प्रतीक्षा करते रहें।